Hello students, welcome to mind nurture. मैं हूं कृष्णा। कैसे हैं आप सब लोग? मस्त, बढ़िया। चलो स्टार्ट करते हैं कीमोथेरेपेटिक एजेंट का नेक्स्ट लेक्चर, है ना। Chapter number twelve chemotherapeutic agent हम लोग पढ़ रहे थे और इसमें हम लोगों ने इसके बेसिक कॉन्सेप्ट के बारे में समझ लिया था। तो टोटल अगर कीमोथेरेपिक एजेंट जो हमको पढ़ने हैं वो टोटल फोर्टीन है, यानी कि मान के चलो इसके कितने लेक्चर बन जाएंगे धीरे धीरे करके लगभग पंद्रह लेक्चर बन जाएंगे। छोटे छोटे लेक्चर बनेंगे, बहुत बड़े बड़े नहीं बनेंगे। तो आज हम penicillin पढ़ेंगे। अपने कोर्स में क्या है, इसका क्लासिफिकेशन है, ठीक है ना, then dose है, इंडिकेशन है और कॉन्ट्रा इंडिकेशन जो पहले पढ़ते चले आ रहे थे वही सारी चीजें हैं, ठीक है। तो आप फटाफट पढ़ें और इसे खत्म करते हैं, छोटा सा लेक्चर है ये। ओके, now penicillin क्या है? Penicillin is a medication used to manage and treat wide range of infections. Penicillin है ना, बहुत इफेक्टिव है penicillin, बहुत तरह के बैक्टीरिया को किल करता है और क्या होता है, फायदा पहुंचाता है, मतलब इंफेक्शन को दूर करता है। It is an a beta lactam antibiotic class of drug. इसके अंदर क्या होता है, बीटा लैक्टम रिंग पाई जाती है। इसका स्ट्रक्चर देखोगे तो उसके अंदर क्या पाई जाती है, बीटा लैक्टम रिंग। ये याद करेंगे penicillin के लिए, वन मार्क्स क्वेश्चन में आ सकता है कि बीटा लैक्टम रिंग किस केमोथेरेपेटिक एजेंट में पाया जाता है, तो penicillin इसका आंसर आ जाएगा। अब इसका बात करते हैं क्लासिफिकेशन, जो मैं हमेशा बताता हूं। सबसे पहले तीन चीज याद करेंगे। पहला क्या है, नेचुरल, दूसरा सेमी सिंथेटिक और बीटा लैक्टमेज इनहिबिटर, ठीक है। तीन कैटेगरी आ जाएंगी, ठीक। तीन कैटेगरी में इसमें एक ही एग्जांपल है, बेंजाइल penicillin या penicillin जी। इसके अंदर क्लेव्यूलेनिक एसिड, सल्बैक्टम और टेजोबैक्टम। जो लोग मेडिकल स्टोर वगैरह में वर्क कर रहे हैं या थोड़ा बहुत हॉस्पिटल से जुड़े हुए हैं उनको पता होगा, ठीक है। अमोक्सिलिन के साथ क्लेवुलिनिक एसिड है ना, अमोक्सिलिन क्लेवुनेट मिलता रहता है। एक कॉमन है अपने पास, कौन सी है मेडिसिन, वो क्लेवाम करके आती है, बड़ी फेमस मेडिसिन है, ठीक है ना। तो क्लेवुलिनिक एसिड साथ में तो आपको मिलेगा, ठीक है। ये कॉमन सी दवाइयां हैं जो अक्सर तुम लोग सुनते हो। प्लस जो लोग मेडिकल स्टोर या हॉस्पिटल वगैरह में काम कर रहे हैं वो लोग कुछ और दवाइयों के भी नाम जानते होंगे, जैसे कि मैं बता दूं डाइक्लोक्सासिलिन है, एम्पीसिलिन है, अमोक्सिसिलिन है, ठीक है ना। ये कुछ तीन चार ऐसी दवाइयां हैं जो नाम सुने ही सुने होंगे, ठीक है। अब इन तीन के अलावा सेमी सिंथेटिक की बात करें, इसके अंदर पहला आता है acid resistant alternative to penicillin G, यानी कि penicillin जी का अल्टरनेटिव। इसमें कौन है, फिनॉक्सी मिथाइल penicillin या penicillin फाइव we कहा जाता है। Penicillin is resistant penicillin, इसमें मेथिसिलिन, क्लॉक्सासिलिन और डाइक्लॉक्सासिलिन, ये याद कर सकते हो, क्लॉक्सासिलिन और dicloxacillin. Then extended spectrum, spectrum इनका काफी बड़ा है। बड़े स्पेक्ट्रम का मतलब क्या है, बहुत सारी वैरायटीज है ना, gram positive gram negative bacteria जो होते हैं, पढ़ा होगा gram positive gram negative bacteria first year में, ठीक है ना। तो उनको क्या करते हैं, पूरी तरीके से खत्म करने, बहुत बड़ी रेंज को खत्म करने की क्षमता रखते हैं। इसके अंदर अमीनो penicillin और यूरिडो penicillin, एक एक एग्जांपल याद कर लेंगे। और एक है अपने पास कार्बोक्सी penicillin, ठीक है, इसमें एम्पिसिलिन आ गया, अमोक्सिसिलिन बहुत कॉमन है। Then पिपरासिलिन, यहां पर एक ही है कार्बेनिसिलिन। कार्बोक्सी को कार्बोक्सी penicillin में आराम से याद कर सकते हो, कार्ब कार्बेनिसिलिन को याद कर सकते हो, ठीक है। तो इस तरीके से अपना ये क्या आ जाएगा, क्लासिफिकेशन आ जाएगा। डोज जैसा हमेशा बताता आया हूं, कोई भी दो चार छह अपनी याद करोगे जो तुमको पसंद हो, ठीक है। जैसे कि मैं कहूंगा कि यहाँ पर तुम लोग इसकी याद कर लो, अमोक्सिसिलिन की, एम्पिसिलिन की, क्लॉक्सासिलिन की याद कर लो, ठीक है। जैसे इसकी क्या है, penicillin की डोज क्या है, ढाई सौ से पाँच सौ एम जी, इन्फेंट को साठ एम जी, चिल्ड्रन को एक सौ पच्चीस से ढाई सौ M G given six hourly, छः छः घंटे में दी जाती है। ढाई सौ एम जी का मतलब फोर लाख यूनिट, ठीक है ना। जो penicillin के स्पोर्स होते हैं ना उसकी काउंटिंग के हिसाब से होता है ये। ओके, क्लॉक्सासिलिन डाइक्लॉक्सासिलिन डोज की बात करें, पॉइंट टू फाइव से point five gram orally every six hour. For severe infection point two five से one gram may be injected I M और I V, higher blood levels are produce. Higher blood level रहेगा तो इन्फेक्शन को क्योर करना ठीक रहेगा। तो ठीक है, जो तुमको पसंद हो चार पांच अपने याद कर लोगे, है ना, तुम्हारे पसंद के हिसाब से। एक टेजोबैक्टम है, क्योंकि ये मैंने वो टिक कर दी है, यहाँ पे वो संभावनाएं हैं कि वो डायरेक्ट, वैसे बहुत रेयर है ऐसा कि डायरेक्ट नाम से डोज पूछ ले कि बताओ भैया अमोक्सिसिलिन की डोज क्या रहती है। तो फिर फिर कह रहा हूं, कभी अगर डोज भूल जाओ, हमेशा बताता आया हूं मैं, तो कुछ ना कुछ तो लिख के आना है, छोड़ना नहीं है, ठीक है। अब बात करें इंडिकेशन, कहां कहां ये इस्तेमाल होते हैं, तो ये मान के चलो कि penicillin एक ऐसा एंटीबायोटिक है जो लगभग हर बीमारी को ठीक करता है, ठीक है। जो तीन कैटेगरी है, तीनों कैटेगरी हिसाब से मैंने यहाँ पर अलग अलग दिखा दिया है, तुम लोग कंबाइंड एक साथ लिख देना, कॉमन कॉमन जैसे बता दूंगा मैं किस किस को एक साथ लिख सकते हो। The indication of penicillin vary depending on penicillin group, ठीक है। तो यहां पर कह रहा है कि penicillin का जो रोल है वो डिपेंड करेगा कि किस penicillin ग्रुप का है। जैसे कि अगर मैं बात करूं नेचुरल penicillin का, तो नेचुरल penicillin क्या क्या है, infection caused by Streptococcus pyogenes, इसके खिलाफ ये लड़ता है, और इसके द्वारा कुछ जो कॉन्सिक्वेंसेस, जो परिणाम होते हैं, यानी कि जो बीमारियां फैलती हैं उनके खिलाफ लड़ता है, जैसे कि टॉन्सिलोफेरेंजाइटिस है, स्कारलेट फीवर है, ठीक है, या infection caused by Streptococcus pneumoniae, ये बैक्टीरिया अगर इन्फेक्शन फैला रहा है तो उसके खिलाफ लड़ेगा। जैसे कि कम्युनिटी अक्वायर्ड न्यूमोनिया है, मेनिंजाइटिस है, सेप्सिस है। अब मेनिंजाइटिस को मार्क कर लेंगे, सेप्सिस को मार्क कर लेंगे, ये कॉमन है, दूसरी क्लास के penicillin भी इनको ठीक करते हैं। Infection caused by other streptococci, जैसे कि infective endocarditis, meningococcal infections, meningitis, syphilis, syphilis को याद कर लोगे। Then gangrenous emphysema है, ये खैर कॉमन नहीं है बट हाँ, तो ये कुछ कॉमन आगे से मेनिंजाइटिस, सेप्सिस, न्यूमोनिया, ठीक है, और गैंग्रीनस एम्फाइसेमा। तो ये तीन चार यहां पर हो गए। अब देखो जब आगे आएंगे हम लोग penicillin penicillinase रेजिस्टेंट penicillin, यहाँ पर देखो कुछ कॉमन मिल जाएंगे, न्यूमोनिया, मेनिंजाइटिस, सेप्सिस, है ना। तो तीन चार कॉमन सब में, तो ये अलग अलग ना लिख करके एक साथ लिख सकते हो पांच छह। फिर आगे ये क्या है, स्टेफाइलोकोकल इन्फेक्शन, जो स्टेफाइलोकोकस बैक्टीरिया होते हैं, ये कैसे स्ट्रेप्टोकोकस बैक्टीरिया था, ये स्टेफाइलोकोकल बैक्टीरिया है ना, स्ट्रेप्टोकोकस सर्कुलर शेप के होते हैं, कोकाई, फिर स्टेफाइलो एक बैसिलस रॉड शेप का रहता है, तो शेप के आधार पर जो बैक्टीरिया होते हैं, ठीक है। Then amino penicillin की बात करें तो infections of upper and lower respiratory system, एक ये याद कर लोगे, साइनसाइटिस को ठीक करने के लिए, क्रोनिक ब्रोंकाइटिस, न्यूमोनिया ये कॉमन आ गया, U T I, meningitis, endocarditis, intestinal infection caused by Shigella and Salmonella, ampicillin काम करता है। Eradication of H pylori in patients with stomach and duodenal ulcers, जिनके अंदर अल्सर्स पाए जाते हैं उनको इरेडिकेट करने के, अल्सर की वजह अगर एच पाइलोरी है, अल्सर्स जानते होंगे कई बार बैक्टीरिया की वजह से होता है, एच पाइलोरी बैक्टीरिया की वजह से, ठीक है। Then skin and soft tissue infection, ये कुछ कॉमन है, सात आठ दस याद कर लोगे, अलग अलग वैरायटी भले मत लिखना, ग्रुप वाइज एक साथ लिख देना कि इन सब में ये काम में आते हैं। नेक्स्ट है कार्बोक्सी penicillin, इसका करें तो नोसोकोमियल इन्फेक्शन, क्या होता है नोसोकोमियल इन्फेक्शन, फटाफट कमेंट करो, फटाफट कमेंट करो, बता चुका हूं मैं नोसोकोमियल इन्फेक्शन वो डिस्कस कर चुके हैं, याद है? देखें जरा किसको याद है, चलो कमेंट करो, ठीक है ना। चलो यहां पर मैं एक जिक्र बस हिंट देता हूं मैं, हॉस्पिटल समझ जाओ अब। अब हॉस्पिटल से क्या समझना है समझो, मेरे को बताओ। चलो नोसोकोमियल इन्फेक्शन जो होते हैं उनमें जो कि न्यूमोकोकस एरोजोनियस एरियोजिनोसा नाम के बैक्टीरिया से होता है, उसके लिए काम करते हैं उसके ऊपर। Then ठीक है, carboxy penicillin must be used only in combination, ये जनरली क्या है कॉम्बिनेशन में इस्तेमाल होते हैं। Tri ticarcillin in combination with clavulanate is indicated in lower respiratory tract infection, urinary tract infection, ठीक है। टाइकारसिलिन को जब हम क्लेवुलेट के साथ इस्तेमाल करते हैं तो लोअर रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट इन्फेक्शन और यूरिनरी ट्रैक्ट इन्फेक्शन के खिलाफ इस्तेमाल कर सकते हैं। इंट्रा एब्डोमिनल इन्फेक्शन, पेट के आसपास जो एब्डोमेन होता है वहां पे कोई इन्फेक्शन है, सेप्सिस है, infection of skin, soft tissue और बोन्स एंड जॉइंट्स। तो कॉमन है, इसमें से लिख लोगे निकाल करके आठ दस बना लोगे इंडिकेशन। इंडिकेशन मतलब जानते हो ना, गुड। कॉन्ट्रा इंडिकेशन भी जानते हो, कब कब नहीं देना है, मतलब हम ठीक तो करना चाहते हैं, सामने बीमारी भी है, हम चाहते हैं penicillin दे दें, लेकिन उसको कुछ ऐसी बीमारी भी है कि penicillin देंगे तो दिक्कत हो जाएगी, जैसे कि हाइपर सेंसिटिविटी टू penicillin, ठीक है, और सेफेलोस्पोरिन। बेटा देखो जैसे इसमें क्या था, अमॉक्सिलिन था, ठीक है, अमॉक्सिलिन था और एम्पिसिलिन है, तो ये क्या है, penicillin ग्रुप के क्या है, वो हैं। इवन मैं बताऊं, इवन मैं खुद penicillin के लिए सेंसिटिव हूं। अमोक्सिलिन अगर मैं खा लेता हूं तो मेरी पूरी बॉडी पे रैशेस आ जाते हैं और हार्ट बीट बहुत बढ़ जाती है, घबराहट होने लगती है, मतलब हाइपर सेंसिटिव हूं मैं किसके लिए, penicillin के लिए, ठीक है। तो हाइपर सेंसिटिविटी हो सकती है। Then use cautiously in patient with renal disease, जिनको किडनी प्रॉब्लम है उन केस में हमें नहीं यूज करना चाहिए इनको। ड्यूरिंग प्रेगनेंसी और लैक्टेशन हो रहा है तो नहीं यूज करना है। May interfere with birth control effectiveness, जो बर्थ कंट्रोल पिल्स वगैरह होती हैं या उसकी इफेक्टिवनेस जो होती है वो उसमें दखलंदाजी कर सकता है, प्रॉपर वर्क करने नहीं देगा। Effectiveness may decrease if used with tetracycline, अगर टेट्रासाइक्लिन, ये मार्क कर लेंगे बेटा, ये क्वेश्चन तुम्हारा इंपॉर्टेंट है वन मार्क्स के पर्पज से, ठीक है, कि penicillin कॉन्ट्रा इंडिकेटेड विद, नाम दे देगा टेट्रासाइक्लिन, दूसरी एंटीबायोटिक्स जो पढ़ेंगे हम लोग उनके साथ क्या है, ये कॉन्ट्रा इंडिकेटेड है, नहीं देनी है साथ में, ठीक है। तो ये अपना छोटू मोटू सा लेक्चर, जैसे पहले चलते आए थे छोटे छोटे लेक्चर, तो फटाफट खत्म करेंगे हम, ज्यादा बड़े नहीं होने चाहिए कोई भी लेक्चर, आठ से दस मिनट के रहेंगे। तो अगर फोर्टीन लेक्चर बनते हैं तो वन फोर्टी मिनट्स के मान के चलो, दस दस मिनट करके, दस से बारह मिनट, आठ मिनट इस तरह से रहेंगे, ठीक है। तो बेटा करना क्या है ये बात पता है अच्छे से, पढ़ना है, रिवाइज करना है। यहाँ क्लासिफिकेशन थोड़ा टफ पड़ेगा, क्लासिफिकेशन का तरीका हमेशा बताता आया हूँ, एक एक दो दो, मतलब मेन क्लासिफिकेशन याद करो, जैसे नेचुरल, सेमी सिंथेटिक, इस तरीके से उनके एक एक दो दो एग्जाम्पल याद करो, that's it, ठीक है ना। पीडीएफ का लिंक डिस्क्रिप्शन में मिलेगा, ये मेरा नंबर है, कोई प्रॉब्लम आता है, बाद बाकी ये नोट्स है हेल्प होने, हेल्प लेने के लिए, और पढ़ना है और रिवाइज करना है। All the best.